तो हेलो फ्रेंड्स कैसे आप लोग उमीद है आप सब लोग अच्छे होंगे वैसे मैं तो रेगुलर वीडियो नहीं बना पाता क्यूंकि मेरा फिजिकली बहुत पॉब्लेम रहता है फिर भी मैं कोशिस करता हूँ अच्छा अच्छा वीडियो लाने का तो आज के वीडियो को तो 120 का fps कर भी नहीं मिलेगा और यह जो फ्री फार गेम है यह मैक्सिमम 90 fps दे पाता यह भी 120 fps का गेम नहीं है तो आज हम दिखाएंगे वही कि कैसे आपको सेटिंग करना है कॉंसा सेटिंग से आप फ्री फार में 90 fps आपको मिल सकता है अगर आपके पास फुल HDMI डिस्पल है तो और मेरा तो भीजी है फिर भी मेरा 70 75 60 से उपार आही जाता है मेरा जो fps तो बही आप आज हम इस गेम में चेक करेंगे और आप लोगों कोई मन में कोई सवाल रहे कोई कोस्टन रहे तो जरूल मेरे को पूछना मेरा नजर में आए तो मैं एंसा दूंका रिप्लेश यह ceo तो चलिए आज के वीडियो च्टा हिए गे फिया तो चलिए आज के वीडियो स्टाट्व करता देखते क्या होता तो मेरा अभी fps देखिए ज्यादा नहीं दे रहा क्योंकि मेरा जो डिस्प्ले है वो सब्सक्राइब नहीं करता जो 90 fps है लेकिन फिर भी आप देखिए 62 हो रहा है 67 कभी-कभी 70 भी जा रहा है देखिए fps के ऊपर नोट केजिए इतना बड़िया हाई fps दे रहा है अभी 70 दे रहा है तो मैं अभी गेंपले पर ध्यान नहीं दे रहा है fps के ऊपर नज़द है मेरा वां टैब लग गया बड़िया से बैसे आप लोग fps पर ध्यान दो हां मैं भी दे रहा हूं थोड़ा गेम पर विध्यान दे दिया भी चला भी कुलिक मर जाएंगे इसको मानने की कुछिस कर आएंगे फिर मनने के बाद आपको दिखाएंगे तो fps देखे 70 दे रहा है कि इतना हाई दे रहा fps और इसका सेटिंग में आप आपको दिखाएंगे अरे भाई मेरे को मार दे नहीं तो मार जाखूँ तो आप देमी फिक के क्या कर रहा है इसका इरादा क्या है चलो इसको भी मार गया तो अभी दिखाते है सेटिंग मेरे fps देख सकते हैं 71 72 तो सिधा चले जाएंगे हम सेटिंग भी ठीक है तो इसके लिए क्या करना है सिंपर आपको सबसे पहले माल्टी मेओ को ओपन करना है रहता है utilizz 120 fps को ऑन करना है ठीक है जो पहली बात और प्रोफाल पर जाना इदा देख्ए डिफल्ट पर जाके पहले आपको यह asus को सेट करना है फिर कस्टोम पर जाकर आपको ही पर देखिए और यह हो जाने के बाद कुछ नहीं काना है और इसको कार्ट देना है और इसके बाद आपको program prime पर जाना है तो इधर देखे मैंने memo को add कर दिया ठीक है और इधर memo नहीं रहे था तो add कैसे करता है इधर आपको add करना है इधर आपको browse capture मिलेगा ठीक है आप जिधर memo install है उधर पर जाना है ठीक है तो मेरा आपको आपको कर देना ठीक है और उसके बाद क्या करना है simply नीचे आना है इधर आपको भाटिकल साइंस देखना है ठीक है तो यह क्या रहता है यह यूस दा 3D application setting रहता है तो इसको आपको आप कर देना ठीक है ओप करने के आपको apply option आजाए apply करना है बस हो गया फिर आपको कुछ नहीं करना फिर आपको काट देना है सब कुछ पिर आपको करना मिमो को ओपन तो मैंने dpi बढ़ा के रखा है ताकि सब कुछ बढ़ा बढ़ा दिखे तो अभी मेरा फ्रीफायर भी है थोड़ा सा बढ़ा दिखेगा तो देखी देख सकते तो ऐसा आ गया लेकिन हमारा जो एपीएस जो है वह हाई हो गया अभी कभी भी 60 fps नहीं देगा उससे ज्यादा ही देगा और मैं वैसे जिन लों के पास मेरे तरह बिचे डिस्प्लेए लो पीस है उसमें फायदवें नहीं है क्योंकि लैग होगा इतना हाई सेटिंग में लैग होगा हमारे पास सेटिंग उतना हाई नहीं है डिवा मेरा इधा रेट भी आ गया क्योंकि मेरा डिस्प्ले सपोर्ट नहीं करता एक सब्सक्राइब कर जासा वीडियो बना में भी बहुत मैंनत लगता है जो लोग मेरा सब्सक्राइबर है तो चलिए वीडियों के अच्छा लागे तो लाइक देना और कोई कॉमेंट रहे मन में कोई सवाल जबाब रहे तो ज़रूर करना कॉमेंट मेरा नदर में आया तो मैं ज़रूर रिप्लेश होंगा ठीक है तब तक फेलिए झाल झाल